जीरो से लेके 16 साल तक जितने भी बच्चे होते हैं उन सभी के शरीर में कफ ज्यादा होता है तो आप अगर अपने आपके घर में बच्चे हैं चोटे चोटे बच्चे आपके घर में हैं और उनका लालन पोशंड कर रहे हो तो इस कफ का विशेज ध्यान रखना जैसे कफ वाले लोगों को ज़्यादा भूख प्यास लगती है क्या नहीं लगती तो बच्चों के पीछे खाना लेके दौड़ना बन करो कि हमारा बच्चा नहीं खाता है एक रोटी खाके ही रहता है भूखा रहता है कफ वालों को ज़्यादा भूख नहीं लगती तो ये बच्चों को जबरदस्ती मत खिलाओ नहीं तो आप धीरे धीरे उनको डाइविटीस का रोगी बना दोगे कफ वाले ये जो बच्चे हैं वो उपवास नहीं कर सकते बच्चे लोग तो उनको जब भूख लगेगी तब ही खिलाओ पहली चीज दूसरा कफ वालों को कोई भी चीज जल्दी याद नहीं होती है पर एक बार याद हो गया तो भूलते नहीं तो बच्चों को कभी चिलाओ मत कि इसका दिमाग कमजोर है ये पढ़ता नहीं है ये सो में से 90% नमबर नहीं लाता उस चकर में मत पढ़ो बहुत से ऐसे बच्चे होते हैं जो 16-17 साल के होते ही उनकी दिमागी शक्ती बहुत तेज हो जाती है जैसे ही वो पित में जाते हैं तो उनका दिमाग तेज हो जाता है तो बच्चों को कभी भी इसके लिए डाटो मत की तेरा दिमाग ऐसा है वैसा है उनका दिमाग बच्चपन में ज़्यादा समझने लाइक नहीं रहता और कभ वालों को कोई भी चीज याद हो जाए तो वो भूलते नहीं तो अपने बच्चों को ऐसी चीजे याद कराओ जैसा आप उन्हें बनाना चाहते हो आजकल के माबाप अपने बच्चों को क्या बना रहे है चार बोटल वोड का हाँ टीवी के सामने चालू करके रख देंगे तो बच्चा बीस साल का होने तक डेड़ दो लाग बार से ज़्यादा रेप देख चुका होता है तीन साड़े तीन लाग बार से ज़्यादा मर्डर और छे साथ लाग बार से ज़्यादा दारू पीना, सिगरेट पीना ये देख चुका होता है तो उसके दिमाग में वही बैठ जाता है और फिर आप बाद में उसको कितना भी समझा लो वह याद वही रखेगा तो आप अपने बच्चों को क्या बनाना चाहते हो जो बनाना चाहते हो वह चीजे रटाओ जैसे पहले के लोग क्या करते थे कि बच्चों को बच्चपन में भागवत गीता, रामायन या पंच्य तंत्र की कहानिया ऐसी चीजे उनको रोध सुना सुना के रटाते थे तो वो चीजे उनके दिमाग में बच्चों के दिमाग में बैठ जाती थी जब वो बड़े होते थे और उनके शरीर में पित बढ़ता था उनका दिमाग तेज होता था तो वो उन चीजों को समझना चालू करते थे और 40-45 के बाद जब वो वा उनके शरीर में बढ़ता था तो पूरे समाज में जाके वो लोगों को ये चीजे प्रचार प्रसार करते थे तो आप देखो आप अपने बच्चों को क्या बढ़ाना चाहते हो अपने बच्चों का लालन पोशन करना है तो उनकी तेल मालिष जरूर करना अगर आप चाहते हो कि आपका बच्चा बहुत मजबूत शरीर का हो उसके शरीर की ताकत बहुत अच्छी हो बहुत बलवान हो उसकी मस्कुलर ग्रोध बहुत अच्छे से हो तो बच्चों की तेल मालिश जरूर करना पांच मिनट ही करो पर जरूर करना रोज खास करके सिर और पैर के तड़िया की मालिश जरूर करना बच्चों की अगर आपको बाकी शरीर में तेल लगाने का टाइम नहीं है तो सिर और पैर की तड़िया की मालिश जरूर करो ये बच्चों के ब्रेन और शरीर के ग्रोथ के लिए बहुत कमाल की दवा है जरूर करना अपने बच्चों को गोड की चीजे जरूर खिलाओ तल के लाडू बना के खिला सकते हो मकफली और गोड बनाके खिला सकते हो गोड की मिठाईया बनाके खिलाओ तो उनके शरीर में जितना गोड जाएगा उतना कफ नॉर्मल होगा और उनके शरीर का विकास अच्छे से होगा कभी भी बच्चों को जो आप टिफिन देते हो उस टिफिन में तल के लाडू बनाके डाल दो दो चार तो वो खाएंगे अपने बच्चों को चूने का पानी जरूर पिलाओ या चूना जरूर खिलाओ अगर वो आठ साल के नीचे हैं तो क्या करो एक गहूं के दाने के बराबर चूना ले लो एक ग्लास पानी में घोल लो जब वो चूना नीचे बैठ जाएगा तो उसका जो उपर वाला पानी रहेगा एक दो चम्मच वो पानी पिला दो उसके अंदर कैल्शियम है कैल्शियम आपके बच्चों के शरीर को जितना कैल्शियम मिलेगा उसका हाइट और उसके हाड़का का ग्रोथ उतने अच्छे से होगा बच्चों को रोज सवारे तडका में बिठाओ अगर रोज नहीं बिठा सकते तो संड़े को रवीवार को जरूर तडका में बिठाओ क्यों अगर विटामिन D नहीं है तो चार गुना जल्दी मानसिक रोग होते हैं तो बच्चों का लालन कोशन करना है तो सवारे तड़का में अरधा कलाग जरूर बिठाना हुने उनके लिए ये बहुत अच्छी चीजे हैं मक्खन, माक्खन ज्यादा से ज्यादा खिलाओ बच्चों के ग्रोध के लिए तो ये कुछ चीजे अगर आप बच्चों के लालन कोशन में ध्यान रखो तो उनके शरीर और दिमाग का आप बहुत अच्छे से विकास कर सकते हो